बाद Ayodhya में भव्य और दिव्य श्री ram mandir बनकर तैयार हो गया। देश के कोने कोने से राम भक्त अपने आराध्य के दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं और इस बीच ram mandir से भक्तों की एक ऐसी तस्वीर सामने आई जिसने साबित कर दिया कि राम सबके हैं। ram mandir में गंगा जमुनी तहजीब की मिसाल पेश करती ये रिपोर्ट देखें।
सदियों का सपना और सालों का संघर्ष ram mandir के रूप में फलीभूत हो रहा है। भव्य रामलला का दरबार सज गया है और भक्तों के आने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। राम भक्ति में डूबे भक्तों की अनोखी तस्वीरें सामने आ रही हैं। एक ऐसी ही तस्वीर ये भी है। सिर पर टोपी और जुबां पर जय श्री राम के नारे। रामलला के दरबार में पहुंचे ये राम भक्त मुस्लिम समाज से आते हैं, लेकिन राम को लेकर इनकी आस्था ऐसी है कि मंदिर निर्माण के बाद खुद को यहाँ आने से ये भी रोक नहीं पाए। रामलला की भक्ति और श्रद्धा के आगे मजहबी दीवार भी छोटी पड़ जाती है। राम के दरबार में आने वाले लोग ना तो किसी की जाति देखते हैं और ना ही समुदाय, क्योंकि राम के दरबार में सब एक समान हैं। अपने आराध्य के दर्शन करने के लिए देश के कोने कोने से लोग Ayodhya पहुंच रहे हैं। ऐसे में मुस्लिम समुदाय के लोग भी पीछे नहीं हैं। जहां लखनऊ से भक्तों का एक जत्था Ayodhya पहुंचा और उन्होंने रामलला के दर्शन पूजन किए। भक्तों ने भगवान से आशीर्वाद मांगा है कि लखनऊ को लखनपुरी के नाम से जाना जाए और वहां पर भगवान लक्ष्मण की प्रतिमा भी लगाई जाए। दरअसल 25 जनवरी को लखनऊ से निकला सैकड़ों मुस्लिम भक्तों का जत्था जब 30 जनवरी को रामलला का आशीर्वाद लेने पहुंचा तो हर कोई प्रभु राम के रंग में रंगा दिखा। आस्था और श्रद्धा में डूबे मुस्लिम भक्तों ने गंगा जमुनी तहजीब की मिसाल भी पेश की। जानकारी के मुताबिक मुस्लिम भक्त एक दिन में 25 किलोमीटर की यात्रा करते रहे, जिसके बाद जाकर वो Ayodhya पहुंचे। बता दें कि ये मुस्लिम राम भक्त भगवान राम को अपना पूर्वज मानते हैं। ऐसे में भगवान राम को लेकर इनकी आस्था बेहद गहरी है। ये तस्वीरें बताने को काफी हैं कि राम सबके हैं, क्या हिंदू और क्या मुसलमान। श्री राम के दरबार में तो सब उनके भक्त हैं। Team news state.